तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि ये मेरा Lenovo Legion 5 laptop है जिसमें MSI Afterburner का कंप्लीट स्टेटिस्टिक्स जो है ना यहाँ पे स्क्रीन पे शो कर रहा है और ये Ryzen 7 4800H CPU based laptop है। और अगर आपके पास भी कोई ऐसा लैपटॉप है जिसमें Ryzen processor use किया गया है तो वहाँ पे आप MSI Afterburner का ये सारा स्टेटिस्टिक्स जैसे कि GPU temperature, GPU usage, CPU usage, CPU clock speed, FPS easily show करवा सकते हैं। बट CPU temperature जो है ना ईजिली शो नहीं करता है और किस तरीके से शो करेगा वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है पुष्कर और आप देख रहे हैं TechScrew. Let's start. So friends, सबसे पहले जो है ना आपको MSI Afterburner जो सॉफ्टवेयर है उसको डाउनलोड कर लेना है। इस पेज का लिंक हम आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, वहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा, आप इस पेज पे आ जाइएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको डाउनलोड आफ्टरबर्नर पे क्लिक करना है। क्लिक कीजिएगा, 51 MB के अराउंड का एक जिप फाइल जो है वो डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड हो जाने के बाद आपको कुछ इस तरीके का एक जिप फाइल मिल जाएगा जिसको आपको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। हम इसको एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं यहीं पे। एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपको इसके ऊपर डबल क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको एक एप्लीकेशन फाइल है जिसके ऊपर डबल क्लिक करके आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है। येस पे क्लिक करना है। उसके बाद लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, okay, next, I accept terms and licence agreement, फिर नेक्स्ट। यहाँ पे आपको रीवा ट्यूनर स्टैटिस्टिक्स सर्वर है जिसके ऊपर आपको अनटिक नहीं करना है। इसको ऊपर अगर अनटिक है तो आपको इस चेक बॉक्स पे क्लिक करना है, फिर यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है, फिर यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, इंस्टॉल करेंगे इसको। उसके बाद आपको रीवा ट्यूनर स्टैटिस्टिक्स को इंस्टॉल कर लेना है, तो यहाँ पे हम ओके कर देते हैं, फिर येस कर देते हैं, नेक्स्ट करते हैं। इसका भी आपको लाइसेंस एग्रीमेंट पे एक्सेप्ट करना है, फिर नेक्स्ट करना है, फिर इंस्टॉल करना है इसको भी। रीवा ट्यूनर स्टैटिस्टिक्स जो है ना, ये जो आपका कंप्लीट MSI Afterburner का स्टैटिस्टिक्स होगा उसके साइज़ को कंट्रोल करने के लिए इसका यूज़ होता है। तो आप इसको भी इंस्टॉल करेंगे तभी आप उसका जो साइज़ है वो स्टैटिस्टिक्स का जो साइज़ है उसको बड़ा और छोटा कर पाएंगे। अब यहाँ पे आपको एक बार जो है रिबूट करने का ऑप्शन मांग रहा है, तो हम यहाँ पे फ़िलहाल नहीं करते हैं और इसको फिनिश कर देते हैं और यहाँ पे फिर से फिनिश कर देते हैं, इसको कट कर देते हैं। अभी आप देखेंगे कि आपके यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये कुछ इस तरीके का MSI Afterburner जो एप्लीकेशन है वो ओपन हो जाता है। ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको सेटिंग में चल जाना है। सेटिंग में यहाँ पे सबसे ऊपर आपको दिख रहा होगा GPU 1 और GPU 2। तो यहाँ पे आपका जो भी GPU है, जैसे कि मेरा GPU 2 में शो कर रहा है, अगर आपके पास Ryzen processor based laptop है तो GPU 2 में जो है आपका GTX जो भी आपका GPU है वो शो कर रहा होगा, तो आपको वो सेलेक्ट कर लेना है। अगर आपके पास Intel बेस्ड लैपटॉप है तो GPU 1 में आपका जो ग्राफिक कार्ड है वो शो कर रहा होगा, तो यहाँ पे हम GPU 2 सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आपको मॉनिटरिंग में चल जाना है, कुछ भी सेटिंग्स को आपको ज़्यादा छेड़छाड़ वहाँ पे नहीं करना है। उसके बाद आपको जो भी शो करना है, जैसे कि यहाँ पे GPU temperature show करना है तो यहाँ पे आप देखे थे कि GPU 2 जो है वो आपका ग्राफिक कार्ड है। तो मॉनिटरिंग में आपको GPU 2 पे ध्यान रखना है कि यहाँ पे जो ग्रे टिक है वो सेलेक्टेड होना चाहिए और यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है इस पर और इसके बाद यहाँ पे आपको show in on screen display पे क्लिक करना है। यहाँ पे इन OSD लिखा हुआ आ जाएगा। अगर आप इसका नेम जो है वो चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप ओवरराइड ग्रुप नेम पे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आप इसका नेम जो है वो GPU temp कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम इसका नेम जो है GPU temp कर देते हैं, उसके बाद इसको अप्लाई कर देते हैं। फिर नेक्स्ट अगर हमको यहाँ पे GPU usage show करना है, GPU usage show करना है तो यहाँ पे भी आप GPU 2 usage पे सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद show in on screen display जो है वो सेलेक्ट कर लेंगे। Show in on screen display जो है यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे भी इन OSD लिखा हुआ आ गया है। अगर आप यहाँ पे इसका नेम जो है वो चेंज करना चाहते हैं तो आप अपना GPU का जो नेम है वो रख सकते हैं। तो हम यहाँ पे अपना GPU का नेम जो है वो रख देते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग जो है GPU का नेम यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा, अप्लाई कर दीजिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको CPU 1, CPU 2 ऐसा बहुत सारा यूसेज मिलेगा। तो आपको इन सब को नहीं सेलेक्ट करना है, आपको जो सिर्फ CPU usage दिख रहा होगा उसको सेलेक्ट करना है और यहाँ पे show in on screen display को सेलेक्ट कर लेना है। इसका नेम भी जो है आप चेंज कर सकते हैं, CPU usage रख सकते हैं या फिर ओवरराइड ग्रुप नेम पे सेलेक्ट करके आप इसका नाम जो है वो चेंज कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो हमारा CPU है वो Ryzen 7 है, तो हम यहाँ पे नेम जो है वो चेंज कर देते हैं और इसको भी आप अप्लाई कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे अगर नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको CPU clock speed भी मल्टीपल्स मिल जाएगा। तो यहाँ पे भी आपको जो सिर्फ CPU clock देखने के लिए मिलता है ना, नंबर वाला आपको सेलेक्ट नहीं करना है, CPU clock जो सिर्फ CPU clock है उसको सेलेक्ट करके आप इसको शो इन ऑन स्क्रीन कर सकते हैं और यहाँ पे भी आप इसका नेम जो है उसी तरीके से चेंज कर सकते हैं। लास्ट में अगर हम फ्रेम रेट का बात करते हैं तो यहीं पे आपको नीचे जो है फ्रेम रेट का ऑप्शन मिल जाता है। सबसे पहले इसके आगे आपको ग्रे टिक को सेलेक्ट करना है और उसके बाद इसको सेलेक्ट करके आपको show in on screen display पे सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आप फ्रेम रेट का जो नेम है उसको चेंज कर लीजिएगा, नहीं तो वो कुछ और नेम शो करेगा। तो यहाँ पे हम सिंपल इसको FPS नेम इसका चेंज कर देते हैं, FPS अप्लाई कर देते हैं। अब यहाँ पे आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको CPU temperature का ऑप्शन Ryzen laptops में नहीं मिलेगा, बट ये सेम प्रोसेस अगर आप अपने इंटेल बेस्ड लैपटॉप में करते हैं तो वहाँ पे आपको नीचे जो है CPU temperature option मिल जाता है CPU कोर के नाम से, बट यहाँ पे आपको जो है नहीं मिलता है। तो अब यहाँ पे CPU temperature ऐड करने के लिए हम लोग को एक और सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना पड़ेगा। अब वीडियो डिस्क्रिप्शन में हम आपको एक और लिंक दिए हैं जिस पे आप जाएंगे तो इस पेज पे आप पहुंच जाएंगे। यहाँ पे आपको फ्री डाउनलोड पे टैप करना है। HW info का ये जो पोर्टेबल फाइल है इसके फ्री डाउनलोड पे टैप करेंगे। यहाँ पे चार लिंक्स है, किसी भी लिंक पे आप क्लिक करके लोकल यूएस पे अगर आप टैप करते हैं तो ये 8.3 MB का ये फाइल है जो डाउनलोड हो जाएगा। हम फिलहाल इसको डाउनलोड करके रखें तो हम यहाँ पे कैंसिल करते हैं। डाउनलोड हो जाने के बाद तो यहाँ पे आपको HW info का जो है ना जिप फाइल देखने के लिए मिल जाएगा। सेम फाइल को हम यहाँ पे भी एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं।
एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपको कुछ इस, इस टाइप का फाइल मिलेगा। डबल क्लिक करेंगे। अब आपका जो पीसी है या लैपटॉप है वो 32 बिट है या 64 बिट है। ऑब्वियसली 64 बिट ही होगा अभी के समय में। तो यहाँ पे आप 64 बिट वाले पे डबल क्लिक करेंगे और उसके बाद येस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद कुछ इस टाइप का बॉक्स ओपन होगा। यहाँ पे आपको सेंसर्स ओनली पे टिक करना है और रन करना है। रन करने के बाद कुछ इस तरीके का बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पे जो अपडेट वाला बॉक्स ओपन होता है इसको क्लोज करेंगे और उसके बाद आपको ये जो HW info का सेंसर स्टेटस पेज ओपन होता है इसको मिनिमाइज़ कर देना है। वापस से यहाँ पे हम चलते हैं MSI Afterburner में और तो यहाँ पे आपको जो है ना एक्टिव हार्डवेयर मॉनिटरिंग ग्राफ्स का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। इसके बगल में थ्री डॉट्स है, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे HW info पे आप ग्रे टिक जो है इसको यहाँ पे टिक अगर नहीं किया होगा तो आप टिक करेंगे इसको। उसके बाद यहाँ पे आप सेटअप पे क्लिक करेंगे। सेटअप पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शंस देखने के लिए मिलता है। आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, सिंपली यहाँ पे आपको ऐड पे टैप करना है। ऐड पे टैप करने के बाद यहाँ पे आप नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको एक सेक्शन मिलता है C P U A M D Ryzen seven forty eight hundred H enhanced. आपको आपके CPU के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा। आपका CPU का नेम मेंशन रहेगा, एनहांस्ड मेंशन रहेगा। तो आपको इसी में आना है नीचे और CPU कोर आपको देखने के लिए मिलेगा। इसके ऊपर आपको ग्रे टिक करना है और उसके बाद इसको सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे कि CPU कोर जो है वो ऐड हो गया है। ओके पे यहाँ पे टैप कर देंगे और फिर से आप ओके पे टैप कर देंगे। अब आपको जो है ना यहाँ पे जहाँ पे आपका लिस्ट ख़त्म हो रहा था यहाँ पे आपको CPU कोर जो है देखने के लिए मिल जाएगा सबसे लास्ट में। आई होप आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे CPU कोर जो है अब देखने के लिए मिल जाता है। इसको हम सेलेक्ट करते हैं और उसके बाद यहाँ पे हम फिर से show in on screen display को सेलेक्ट कर लेते हैं और इसका हम ग्रुप नेम जो है वो चेंज कर देते हैं। यहाँ पे हम इसका नाम रख देते हैं C P U temp. C P U temp रखने के बाद यहाँ पे आपको अप्लाई करना है और उसके बाद हम ओके कर देते हैं। और उसके बाद आपको HW info को और MSI Afterburner को मिनिमाइज़ करना है, क्लोज नहीं करना है। हम दोनों को ही मिनिमाइज़ कर दिए हैं। So friends, MSI Afterburner तो सेटअप हो गया और HW info के थ्रू हम CPU कोर या cpu temperature भी जो है वो ऐड कर दिए हैं। बट यहाँ पे जो MSI Afterburner के स्टेटिस्टिक्स का साइज़ जो आपको गेम स्क्रीन पे दिखेगा उसको आप चेंज कर सकते हैं और उसी के लिए MSI Afterburner के साथ Riva tuner statistics server install हुआ था। तो उसको एक्सेस करने के लिए जैसे ही आप MSI Afterburner run करते हैं ना, तो यहाँ पे आपको स्क्रीन में कॉर्नर में एरो का आइकन आता है। यहाँ पे आप टैप करेंगे और आपको रीवा ट्यूनर स्टैटिस्टिक्स सर्वर का एक आइकन दिख जाएगा। इसके ऊपर आप टैप करके इसको ओपन कर लेंगे। इसके सेटिंग्स में आपको कुछ भी चेंजेस नहीं करना है। यहाँ पे आपको नीचे से सेकंड ऑप्शन मिलता है ऑन स्क्रीन डिस्प्ले जूम का। सिंपली यहाँ पे एक जो बार है इसको आप इंक्रीज़ करके इसके साइज़ को इंक्रीज़ डिक्रीज़ कर सकते हैं। तो हम इसको मैक्सिमम पे रख देते हैं और उसके बाद आपको सिंपली इसको मिनिमाइज़ कर देना है और यहाँ पे हम जो है ना जी टी ए रन कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि गेम स्क्रीन जो आ चुका है और कंप्लीट स्टेटिस्टिक्स जो है ना वो आपको दिख जाएगा। GPU temp लिखा हुआ है 46 डिग्री सेल्सियस, फिर GTX 1650 Ti GPU usage, फिर Ryzen 7 4800H ये CPU usage है, फिर CPU clock speed यहाँ पे आपको दिख रहा है, FPS दिख रहा है और CPU temperature भी आपको दिख रहा है। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। अगर आपके पास इंटेल बेस्ड लैपटॉप है तो ये प्रोसेस काफ़ी सिंपल हो जाता है। आपको HW info जो एप्लीकेशन है उसको इंस्टॉल करने का रिक्वायरमेंट नहीं होता है, डायरेक्टली आप MSI Afterburner से कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, अगर आपका काम हो गया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और SUBSCRIBE कर लीजिएगा बिकॉज फ्री है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल एक लिमिट में कीजिए। देखने के लिए आपका धन्यवाद। अभी जितना भी सेटिंग्स हम आपको बताएं हैं ये सब आपको जो है सिर्फ एक बार करना होगा। उसके बाद जब भी आप गेमिंग कर रहे होंगे MSI Afterburner का ऑन स्क्रीन स्टेटिस्टिक्स आपको शो करवाना होगा। तो सिंपली आप MSI Afterburner software को ओपन करके मिनिमाइज़ कर देंगे और HW info को ओपन करके मिनिमाइज़ कर देंगे और उसके बाद जो आपका स्टेटिस्टिक्स है वो आपकी गेमिंग स्क्रीन पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा।